आज संडे है और इस वीडियो में मैं आपसे दो इंपॉर्टेंट अपडेट शेयर करूंगा। एक तो है US EMBASSY update के बारे में, दूसरा है एम्बेसी के बारे में भी, जो हाल ही में थोड़ा सा चेंजेस आया है और VFS Global ने शुरू कर दिया है अपना काम। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों हाल ही में इस चैनल में हमने अपडेट दिया था आपसे कि यूएस एम्बेसी ने अपना काम शुरू कर दिया है और बहुत सारे स्लॉट्स वो ऐड कर रहे हैं day by day. F one students visa के लिए मेनली ऐड कर रहे हैं और होते होते और नेक्स्ट लेवल पे एच वन बी वीज़ा के लिए भी ऐड कर रहे हैं दोस्तों। लेकिन बहुत सारे लोग कंप्लेन कर रहे हैं कि मतलब वो ट्राई कर रहे हैं लेकिन उनको स्लॉट्स नहीं मिल रहा है इंटरव्यू के लिए, तो क्या करें। कुछ लोगों को मिल रहा है लेकिन कुछ लोगों का मिलने के बाद भी कैंसिलेशन हो रहा है। यहाँ तक कि दोस्तों कुछ लोगों ने ईमेल किया मेरे को और ये क्या बोलते हैं कमेंट्स भी किया कि उन्होंने इमरजेंसी वीज़ा भी अप्लाई किया था लेकिन वो इमरजेंसी वीज़ा यानी कि जो एक्सप्रेस वीज़ा किया था वो भी कैंसिलेशन हो गया दोस्तों। वो पूछ रहे कि अब क्या करें। दोस्तों एक अपडेट है यूएस एम्बेसी से कि दोस्तों कि जिन्होंने भी अपना एफ वन स्लॉट के लिए वीज़ा अप्लाई किया था जिसको नहीं मिला, लेकिन जिन्होंने कोशिश किया कि एक्सपेडाइट करने के लिए इमरजेंसी वीज़ा के जरिए, और जो ने जिन्होंने एक्सपेडाइट किया था लेकिन क्या बोलते हैं उनको अपॉइंटमेंट भी मिल गया, एक्सपेडाइट करने के बाद इमरजेंसी वीज़ा कैटेगरी में एफ वन वीज़ा के लिए स्लॉट मिल गया, लेकिन दोस्तों कुछ ही दिनों में इंटरव्यू के पहले पहले वो कैंसिलेशन हो गया है। दोस्तों एम्बेसी ने कहा कि इस केस पे आप रीअप्लाई ना करें क्योंकि आपको नहीं मिलेगा, किसी जेन्युइन रीजन के कारण ही वो कैंसिलेशन हुआ है, क्योंकि वो कंडक्ट नहीं कर पा रहे हैं या कि बहुत सारे लोग हैं, वॉल्यूम है, कैंडिडेट ज़्यादा है, इसलिए वो कैंसिलेशन हुआ है। तो अगर आप सोचते हैं कि मतलब एक्सपायर किया आपने, आपको मिला, लेकिन फिर से एक्सपायर करने की कोशिश करेंगे, प्लीज़ रीअप्लाई मत कीजिए, थोड़ा सा वेट कीजिए और चाहे तो एम्बेसी को लिखिए या फिर एम्बेसी खुद बोलेगा कि कब रीअप्लाई करना है तभी कीजिए, वही सही वक्त रहेगा। और दोस्तों उन्होंने ये भी कहा है कि यानी कि वो रेगुलरली अपडेट कर रहे हैं, आप कोशिश कीजिए कि you know slots निकलने के लिए या मिलने के लिए सारी अप्लाई कीजिए, मतलब ट्राई कीजिए कि मतलब स्लॉट्स क्या बोलते हैं सर्च करने के लिए डेली ट्राई कीजिए, आपको मिल भी सकता है। हाँ, कोई एक्सेप्शनल केस में ही आप एक्सपेडाइट करने की कोशिश कीजिए, ऐसे मत कीजिए क्योंकि अगर मिलेगा तो भी मतलब उतना ये नहीं रहेगा, जेन्युइन केस में ही करिए, बहुत ही मतलब मैं बोलूँगा कि एक्सेप्शनल केस में, नहीं तो आप नॉर्मली ट्राई कीजिए, आपको मिल जाना चाहिए, ठीक है। वो सेम पॉलिसी रहेगा एच वन बी वीज़ा के लिए भी, सेम पॉलिसी रहेगा एल वन वीज़ा के लिए भी, और जो भी मतलब नॉर्मल कैटेगरी है और जो B one B two visa के लिए वो मतलब वो तो मैं अलग से कैटेगरी रखूँगा क्योंकि वो नॉर्मल सिनेरियो अभी शुरू नहीं हुआ है। लेकिन दोस्तों हाँ, रिन्यूअल के लिए शुरू हुआ है, लेकिन मैं ये भी देख रहा हूँ कि कमेंट्स में और ईमेल में रिन्यूअल्स के लिए भी कुछ लोगों को ड्रॉप बॉक्स फैसिलिटी नहीं मिल रहा है। हालांकि सिस्टम क्या बोलते हैं, जैसे अप्लाई करोगे आप क्वेश्चनर और वेब फॉर्म फिलअप करोगे, वो मैसेज देगा कि yes congratulations you are eligible for the drop box. मैंने हाल ही में एक वीडियो बनाया था, लेकिन वो मिलने के बाद अपॉइंटमेंट जो होता है, अपॉइंटमेंट ड्रॉप बॉक्स के लिए जो कंसुलेट अपॉइंटमेंट होता है मतलब उस लोकेशन के लिए, वो नहीं मिल रहा, ठीक है। एग्जाम्पल कोई लोकेशन सेलेक्ट करते हैं तो लोकेशन का नाम आता है वी एस सी और, और एक आता है I W interview वो।
वो ऑप्शन नहीं मिल रहा है दोस्तों, यानी कि अभी शुरू नहीं हुआ है, हर लोकेशन में नहीं हुआ है। हाँ, किसी किसी लोकेशन में हुआ है, आप ट्राई कर सकते हैं, ये भी गारंटीड नहीं है अभी, क्योंकि अभी इतने लोग वॉल्यूमनेस आ गया है कि मतलब ऊपर से ये क्रिसमस आ रहा है, न्यू आ रहा है, लोग छुट्टी पे जाने की ये प्लान कर रहे हैं, जाएंगे भी छुट्टी पे। आपको पता है कि ज़्यादातर वेस्टर्न कंट्रीज में इंक्लूडिंग यूएसए, मतलब क्रिसमस और ये न्यू ईयर में ज़्यादातर छुट्टी लेते हैं, हर कंपनी में भी लेते हैं। तो ऑब्वियसली ये दिसंबर का एंड ऑफ द वीक और फर्स्ट वीक ऑफ क्या बोलते हैं, December end of the week और फर्स्ट वीक ऑफ जनवरी, दो वीक आप ज़्यादा स्लॉट नहीं पाएंगे उन डेट में, ठीक है। और मुश्किल है इंटरव्यू मिलना भी और ड्रॉबैक्स फैसिलिटी मिलना भी। हो सकता है कि सेकेंड वीक ऑफ जनवरी के बाद आपको ज़्यादा मिल सकता है स्लॉट्स और इंटरव्यू अपॉइंटमेंट्स। तो ये था क्विक अपडेट दोस्तों ये US EMBASSY के बारे में। अब चलते हैं कनाडा एम्बेसी के बारे में दोस्तों। कनाडा एम्बेसी ने एक अपडेट दिया है क्विकली ये दो दिन पहले, जो कि वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है दोस्तों। आज तक दोस्तों कनाडा में जो है विजिटर वीज़ा नहीं बिजनेस वीज़ा या फिर टूरिस्ट वीज़ा जैसे यूएस का भी है B one B to ऐसा ही कनाडा का है दोस्तों। अब तक क्या हो रहा था, ऑनलाइन एप्लीकेशन चल रहा था, ऑनलाइन के हिसाब से अप्रूव हो रहा था, उसके बाद जाके डॉक्यूमेंट्स सबमिट करना था, वो हो रहा था। लेकिन दोस्तों वो ऑनलाइन हमें फिलहाल के लिए बंद कर दिया गया है। पता नहीं, हो सकता है कि मतलब वॉल्यूमनेस को ऐसे या किसी भी कारण में डिटेल अभी एनालाइज नहीं किया, मैं करूंगा पता चला तो बोलूँगा। लेकिन VFS ने क्लियर कट इंस्ट्रक्शन दिया है, VFS Global यानी कि जो है हर कंट्री का वीज़ा प्रोसेसिंग करता है, वो वीज़ा प्रोसेसिंग ऑथराइज्ड एजेंट है। उन्होंने कहा कि आप एम्बेसी वेबसाइट में जाके डायरेक्टली क्वेश्चनर भर के, वेब फॉर्म भर के, मतलब जो भी प्रोसेस है वो कंप्लीट करके, हार्ड कॉपी प्रिंट करके, सिग्नेचर डाल के, साइन करके, वो आप नियरेस्ट VFS Global location में जाके हैंड ओवर करें। ये नहीं कि डायरेक्टली जाना है आपको, VFS Global में बाकायदा आपको अपॉइंटमेंट लेना पड़ेगा, जैसे हम B one B to का लेते हैं, अपॉइंटमेंट लेके वहाँ पे जाके आपको दो चीज़ करना पड़ेगा। एक तो ये बायोमेट्रिक्स देना पड़ेगा, जो भी रेटिना है आइज़ का और ये थंब इंप्रेशन, फोटोग्राफ वगैरह। उसके बाद हार्ड कॉपीज आपको सर्टिफिकेट वगैरह ये आपको सबमिट करना पड़ेगा। उसके बाद प्रोसेसिंग होगा अपने टाइम के हिसाब से दोस्तों। मैं फिर रिपीट करता हूँ दोस्तों, कनाडा जो भी यूएस मतलब सॉरी Canada tourist visa में या बिजनेस वीज़ा में जो भी विजिटर वीज़ा में जाना चाहते हैं वो अभी ऑनलाइन फ़िलहाल के लिए नहीं है, हार्ड कॉपी ऑफलाइन ही है। मतलब आप वेबसाइट में जाइए, प्रोसेस फॉलो कीजिए और प्रिंट आउट लीजिए। प्रिंट आउट लेने के बाद आपको सबमिट करने के बाद, प्रिंट आउट लेने के बाद आपको अपॉइंटमेंट बुक करना पड़ेगा ये VFS Global में नियरेस्ट वाला। उसके बाद आपको उस डेट में जाके बायोमेट्रिक्स जाके डॉक्यूमेंट सबमिट करके आना पड़ेगा। उसके बाद आपका जैसे वीज़ा अप्रूव हो जाएगा, जैसे कि उनका टाइमलाइन है एक हफ्ता दो हफ्ता, उसके अंदर अंदर आपका पासपोर्ट मिल जाएगा अलॉन्ग विथ वीज़ा। पहले तो एक हफ्ते में आता था, पता नहीं अब इस सिचुएशन में कितना दिन लगेगा मेरे को पता नहीं है, क्योंकि हाल ही में मैंने या किसी और ने मतलब Canada visa अप्लाई नहीं किया। हालांकि जब आप एक बार Canada visa अप्लाई करते हो, जैसे कि B one B to है, उसी के तरह मतलब आपको मल्टीपल एंट्री मिल जाता है दस साल का। So that's a very good point. और एक वीडियो एंड करने के पहले दोस्तों कनाडा के बारे में और एक बता देता हूँ।
कनाडा टूरिस्ट या बिजनेस वीज़ा में इंटरव्यू नहीं होता। जो अपॉइंटमेंट लेंगे VFS Global में वो होगा आपका बायोमेट्रिक्स के लिए और डॉक्यूमेंट सबमिशन के लिए, दैट्स इट। उसके बाद आप आ, क्या बोलते हैं, पासपोर्ट वापस लेने के लिए आप सेलेक्ट कर सकते हैं कि वही VFS Global ऑफिस में ही जाके ले सकते हो, या फिर आप अपना घर का एड्रेस दे सकते हो, या फिर अपना ऑफिस का एड्रेस दे सकते हो, कहीं जहाँ पे चाहिए आपको मिलेगा। दोस्तों कनाडा विजिटर वीज़ा या Canada business visa, nothing but ये टूरिस्ट वीज़ा कैसे अप्लाई करते हैं, क्या प्रोसेस चाहिए, अगर चाहे तो कमेंट्स करके बताना, मैं डिटेल प्रोसेस वीडियो बना के आपसे शेयर करूंगा बहुत जल्द, ठीक है। और दोस्तों कनाडा बिजनेस वीज़ा या विजिटर वीज़ा में एक चीज़ देखा हूँ मैं, वहाँ पे बहुत सारा डॉक्यूमेंटेशन चलता है। B one U S B one B two के कंपेयर करूँ तो कनाडा वीज़ा में ज़्यादा डॉक्यूमेंट ज़्यादा डिटेल पूछते हैं, ठीक है। वही है, इंटरव्यू नहीं है लेकिन, और चेक भी करते हैं डॉक्यूमेंट्स। लेकिन यूएस में देखो तो डॉक्यूमेंट देना है as per their check list, लेकिन वो इंटरव्यू के वक्त या पता नहीं वो डॉक्यूमेंट देखते भी नहीं है, 99%, एक परसेंट ही देखते हैं अगर उनको कुछ क्रॉस वेरीफाई करना हो तो। और वो डॉक्यूमेंट हम उनको देते भी नहीं है, साथ में लेके जाते हैं, साथ में आते हैं बस। अब अगर आप ये सोचोगे तो हाँ वो इंटरव्यू के बाद चेक करेंगे या फिर इंटरव्यू के पहले उन्होंने चेक किया, आई डोंट थिंक सो, क्योंकि डॉक्यूमेंट तो हमारे पास ही रहता है। बोलने का मेरे को यही समरी करूँ तो मतलब जो हमने डी एस वन सिक्सटी में जो फिलअप किया वही डिटेल वो क्रॉस वेरीफाई करेंगे, जो हम इंटरव्यू में आंसर देंगे वही उसको कोरिलेट करेंगे, बस उसके हिसाब से मतलब they are going to approve the visa. तो वो है। और they are trained, you know, I mean वो फुल्ली ट्रेंड है, यानी कि आपको लगेगा दो मिनट में या थर्टी सेकेंड में कैसे वीज़ा अप्रूव कर दिया बिना देखे डॉक्यूमेंट, नहीं, उनको बाकायदा ट्रेनिंग दिया गया है, दे आर प्रोफेशनल ट्रेंड। ठीक है दोस्तों, ये था और आज का संडे का दिन है और मैं आपको ज़्यादातर नो रोकना नहीं चाहता। आप कंटिन्यू कीजिए, एंजॉय कीजिए आपका संडे। और मैं कोशिश करूंगा संडे मतलब <clears throat> आठ या नौ बजे लाइव आऊँगा दोस्तों, आपके जो भी US EMBASSY UPDATE के बारे में या B one B two visa के बारे में जो भी क्वेश्चन है, कोशिश करेंगे कि हम आपस में लाइव डिस्कस करें। सो आज शाम में आठ या नौ बजे इंडियन टाइम लाइव आऊँगा। अगर जिसको भी आ, मेरे से जुड़ना है, जिसके पास ना थोड़ा सा टाइम है, जुड़ सकते हैं। तो बस आज इतना ही था। और ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, और आप इस चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को हिट कर सकते हैं, क्योंकि US embassy ओपनिंग स्टेटस और यूएस वीज़ा टिप्स और प्रोसेस के बारे में बताते रहता हूँ। प्लस मैं ज़्यादातर फोकस करूँगा कि मतलब H one B visa, B one B B two visa पे और एल वन वीज़ा पे, प्लस क्या बोलते हैं कनाडा वीज़ा पे और यूके वीज़ा पे। दोस्तों ये छोड़ के दूसरा कंट्रीज़ का भी मैं ये वीडियो और क्या बोलते हैं स्टडी करके आपसे शेयर करने की कोशिश कर रहा हूँ। तो चलिए आज के लिए इतना ही, मैं मिलूंगा अगले अगले वीडियो में। तब तक take care, bye bye, see you.